तो ये लीजिए, आज मैं ले आई हूँ टमाटर से बहुत ही tasty recipe जो बनाने में बिल्कुल इजी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। हेलो एवरीवन, Yasna Kitchen में आप लोगों का दिल से welcome है। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो यहाँ देखिए, मैंने टमाटर ले लिया है, मैं दो पर्सन के लिए बना रही हूँ। आप ज़्यादा पर्सन के लिए अगर बनाएं तो टमाटर की क्वांटिटी डबल कर सकते हैं। तो देखिए, ये एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही जल्दी झटपट बन जाएगी। अगर आपके घर में कोई भी सब्जियाँ ना हो तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं और इसे आप रोटी के इसे इंजॉय करिए या फिर इसको चावल के साथ खा सकते हैं या फिर इसको दाल चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनेगी, लेकिन झटपट बनेगी। तो यहाँ मैंने सारे टमाटर को छोटे-छोटे पीसेस में पहले काट लूँगी। बहुत ही जल्दी बन जाएगा, मुश्किल से इसको बनाने में तीन से चार मिनट लगते हैं। तो यहाँ मैंने सारे टमाटर को छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है और इसको बनाने में ज़्यादा कुछ सामान भी आपका नहीं लगेगा। कुछ भी ना हो तो आप सिंपल इसका भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने सारे टमाटर को देख काट लिया है। अब मैं इसमें नमक डाल दूंगी। जितना टमाटर है उसी हिसाब से हम नमक ऐड करेंगे, मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। उसके बाद मैं इसमें एक कप के आसपास पानी डाल दूंगी और बस इसको ढक करके गैस पे पकने के लिए चढ़ा देंगे। मुश्किल से तीन से चार मिनट आप लोगों को पकाना है, ज़्यादा देर पकाना बिल्कुल भी नहीं है। टमाटर अगर मतलब ज़्यादा पका होगा तो आपको दो से तीन मिनट में ये पक जाता है। तो ये देखिए, साथ ही साथ मैंने यहाँ पे प्याज काट लिया है और हरी मिर्च और थोड़ा सा लहसुन काटा। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और तीन से चार मैंने हरी मिर्च लिया है और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली थी, उन सबको बारीक बारीक चॉप कर लिया। अब टमाटर पक चुका है, चार मिनट हो गया था। तो अब हम इसको खोल के चेक करेंगे। तो चलिए चेक करके देखते हैं। तो ये देखिए, टमाटर बिल्कुल अच्छे से मतलब गल चुका है। मैंने चम्मच से दबा दबा करके देख रही हूँ तो ये काफ़ी अच्छे से गल चुका है। तो आप इसी तरह से जो बड़े चम्मच होते हैं ना, उनसे दबा दबा करके इन्हें मिक्स कर लीजिएगा तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। आपको ज़्यादा मेहनत बिल्कुल भी नहीं लगेगी, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो ये लीजिए, देखिए अच्छे से मैंने इसको दबा दबा करके चम्मच से मिक्स कर लिया है। तो देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो अब हम इसको उतार लेंगे। ये लगभग पक भी चुका है। मैंने गैस पे ही चढ़ा करके इसे मिक्स कर लिया था। तो साथ ही साथ इसका वाटर भी थोड़ा कम हो गया है, तो मैं इसको अब उतार लूँगी। तो अब मैं इसमें सारा सब कुछ अब डाल दूंगी। यहाँ मैंने जो प्याज, हरी मिर्च और लहसुन डाली थी, काटी थी, उन सबको मिक्स कर लूँगी डाल करके। आप चाहें तो अलग से धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं, उससे टेस्ट और ज़्यादा हो जाता है, लेकिन मैं यहाँ पे उसे स्किप कर दी हूँ। अगर आपके पास होगा तो आप ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने सारा सामान डाल दिया है। तो अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी और थोड़ा सा मैं ना एक चम्मच के आसपास सरसों तेल डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालना, बस एक से डेढ़ चम्मच काफ़ी है। अब इन सबको मिक्स कर लूँगी, खूब अच्छे से मिला लीजिएगा। तो ये लीजिए, बन के रेडी हो गया झटपट आपकी टमाटर की चटनी या टमाटर का सूप, कुछ भी कह सकते हैं। गर्मा गर्म खुद भी खाइए और घर वालों को खाइए। वीडियो देख ही लिया है तो इसे लाइक भी कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए, साथ ही साथ शेयर भी कर लीजिए। मैं फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.